तो अब हम चलते हैं block, basic building block number six पर। यह है ब्लॉक नंबर सिक्स के बिना ब्लॉक नंबर फाइव बेकार हो जाता है। ये आगे बढ़ना कहलाता है। ठीक है, एक और मिसाल मैं अपने पुराने सीडी से इस्तेमाल करता हूं। कल रात मैं गोल्फ देख रहा था, मुझे वो मिसाल अब भी पसंद है, मैं उसे फिर इस्तेमाल करूंगा। अब मेरा स्विंग घुमाना बेहतर है। राइट, आप एक बॉल मांगिए जो एक गोल्फर बॉल कहलाती है, जो जमीन पर एक लकड़ी के टुकड़े पर रखी है जिसे टीट कहते हैं, क्योंकि मैंने टाइगर को खेलना सिखाया है। आप लोगों को इस सब पर विश्वास नहीं? फिर आप क्लब पकड़ते हैं। कैसा क्लब वो निर्भर है आप कहां मेंबर हैं। आप लोग समझ रहे हैं ना? वो देर में करिए, वो उसी तरह का होगा। और आपका स्विंग घुमाना ऊपर की तरफ, तो आप बॉल को मारते हैं और आपका क्लब पूरा उसके पीछे जाता है और बॉल जाती है, वो मेरी जाती है 300 मीटर या ऐसा ही कुछ, 40 या ऐसा ही कुछ। अगर आप बॉल को टप मारते हैं और आप रुक जाते हैं, ठीक है, जो टाइगर करता था, तो बॉल कुछ इंच ऊपर जाती है क्योंकि उसके आगे का कदम नहीं है। ठीक है, ये एक पावरफुल एग्जाम्पल है। तो जब आप प्लान दिखाते हैं तो आप बस बॉल को मारिए, सही है, और आप वहीं रुक जाइए, बॉल टपक जाएगी। आपको बॉल को मारकर उसके पूरा पीछे जाना है, तब वो जाती है, तब आपको एक साइन अप मिलता है। आप समझ रहे हैं ना? आगे बढ़ना सचमुच एक सबसे मुश्किल Basic Building Block है जिस पर चलना है। राइट? क्यों आपको समझा सकता हूं? क्योंकि तब लोग आपसे कतराने की कोशिश करते हैं। जिन जिन लोगों को मिला हूं बताते हैं, अगर वो शख्स फोन नहीं उठाता है तो क्या उसे फोन मत करो। अगर आप जान गए कि वो शख्स आपसे कतरा रहा है, क्यों आप क्या करेंगे? उसे फंसाएंगे, है ना? कुछ कहते हैं उसे ढूंढ निकालो, उसके पीछे जाओ। सुनिए, वो शख्स आपसे कतरा रहा है, वो कभी जवाब नहीं देता, जवाब नहीं देता आपके एसएमएस का, आपके फोन का कभी जवाब नहीं देता। ये कहता है मैं रात को उसके घर जाऊं? मैंने कहा आप क्या चाहते हैं, मैं उसे गिरफ्तार कर लूं क्या? क्या वो खिड़की में से आपको शूट कर देगा? आप लोग इतने आतंकित क्यों हैं, मेरी समझ में नहीं आता। आप आगे के कदम के बाद, और मेरा अगला कदम बहुत मामूली है। आपको याद है हम उस दिन मिले थे? यस। क्या हम एक गेम और खेल सकते हैं? कोई सवाल? ठीक है, अगर उसको दिलचस्पी है तो हाँ बोलेगा, अगर उसे दिलचस्पी नहीं है तो बोल देगा बिल्कुल मुझे दिलचस्पी नहीं है। आप क्या कर सकते हैं?
लोग मुझसे कहते हैं कुछ हालत में मैं क्या कर सकता हूं? एक और प्लान दिखाइए, आप और क्या कर सकते हैं? <laughs> क्या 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 कर सकते हैं आप? पीटेंगे, अब साइन अप करो। लेकिन आप उसके घर के सामने से बायोडिस्क हाथ में लेकर गुजरते हैं, ऐसे पकड़कर उसे दिखाइए मत। आप कुछ नहीं कर सकते, मुझे अफसोस है। अगर वो शख्स न कहता है, आप एक प्रयोग कर सकते हैं, स्टैटिक सर्वे। आप समझ रहे हैं ना? वैसे मैं जानने के लिए उत्सुक हूं कि नहीं क्यों कहा। आप वो कर सकते हैं अगर आपको खिलवाड़ करना है तो। मैं हमेशा करता हूं। वो शख्स कहता है मुझे आपकी बेवकूफी के व्यापार में दिलचस्पी नहीं है। मैं आश्चर्यचकित हो गया। मैंने कहा मुझे चोट पहुंची है, आपकी नौकरी हमदर्दी के लायक है। ए, आप ना क्यों कर रहे हैं? आ, आप जानते हैं क्यों कह रहा हूं, मगर ये सच है। आप इसके बारे में सोचिए, मुझे फोन कीजिए। मैं अभी भी आपकी मदद करना चाहता हूं। मैं अभी भी सोचता हूं कि यह व्यापार आपके लिए कारगर होगा। अगर कुछ हुआ तो मैं फोन करूंगा, अगर कोई बड़ी बात हुई तो मैं फोन करूंगा, ठीक है? मगर फिलहाल मैं आपके फैसले की कद्र करता हूं। ओके, आपका दिन शुभ हो। साधारण, मुझे स्टैटिक सर्वे पसंद है। मैंने अपनी बीवी से पूछा, उसने कहा नहीं। मैंने कहा क्या मैं उनसे बात कर सकता हूँ? आप मेरी बीवी से क्यों बात करना चाहते हैं? मुझे अपनी बीवी का नंबर दीजिए, क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि वो अपने पति पर प्रभाव क्यों डाल रही हैं। वो नहीं करने के लिए मना कर रहे हैं जिससे उनके परिवार की जिंदगी बदल सकती है। मैं जानना चाहता हूँ कि प्लीज आप साइन अप करना चाहते हैं ताकि मैं आपको अभी मंजूर कर लूँ। डॉक्टर ले को फोन करके लाइन दीजिए। Hold on. Hello Mrs Lee, हाँ क्या है? आप नहीं चाहते कोई सदस्य बने? आपको जानकारी चाहिए, आपको और तजुर्बा चाहिए। बिल्कुल डरिए नहीं। देखिए, मेरी मां ने हमेशा मुझे एक चीज सिखाई है। उन्होंने कहा, खूबसूरत बेटे, क्योंकि मेरे दो भाई हैं, वो हमें हमेशा रूप रंग का फर्क करती थी। खूबसूरत बेटे, अपने आप से हमेशा पूछो कि इससे ज्यादा बुरा क्या हो सकता है। एक बार जब आपने उसे मंजूर कर लिया, आपको किसी चीज से डरना नहीं है। सच है, मुझे उसमें जबरदस्त विश्वास है अपने जीवन के प्रति। यह मेरे जीवन की नीति है, ठीक है? तो मैं नेटवर्किंग को देखता हूं। प्लान दिखाइए, basic building block number five, right? सबसे ज्यादा बुरा आ, क्या हो सकता है? नहीं।
क्या वो नहीं कहकर आपको उसी समय पीटते हैं? आपको सूट करते हैं? वो सिर्फ नहीं कहते हैं, वो ही सबसे बुरा है। अगर आपने उसे सबसे बुरा मंजूर कर लिया है तो आपको किसी चीज की जरूरत नहीं है। शांत हो जाइए। मैं आपके फैसले की कद्र करता हूं। क्या मैं जान सकता हूं क्यों नहीं? वेल, ईमानदारी से कहता है कि मेरे पास पैसे नहीं हैं। तो आपका ये हम अभी भी बात कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा ब्यौरा और देता हूं। हमारे पास रिटेल ऑप्शन भी है जहां आप रिटेल के जरिए यूवी ले सकते हैं। आपको खुद अपने लिए खरीदने की जरूरत नहीं है। ठीक है, हमारी कंपनी के पास बहुत से ऑप्शन हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, आप दो बायोडिस्क रिटेल करके ले सकते हैं और फौरन अपना व्यापार बढ़ा सकते हैं। ठीक है, मुझे ये नहीं मालूम था। हाँ, प्लान करते समय मैं आपको असमंजस में डालना चाहता था। मेरे लिए कॉफी मंगा रहे हैं, मैं मंगाता हूँ कॉफी। आप उसे और आगे ले जाना चाहते हैं तो आगे ले जाइए। मैं हमेशा आगे ले जाता हूँ, किसी नीयत से नहीं, खिलवाड़ के लिए ले जाता हूँ और आसपास के लोगों के लिए स्पीकर फोन चालू कर देता हूँ। आप समझ रहे हैं ना? मगर आगे बढ़ने के लिए आप आगे बढ़ा सकते हैं। आगे कब बढ़ना है? 24 घंटे से 48 घंटों तक। 48 घंटों से बिल्कुल ज्यादा नहीं, क्योंकि लोग भूल जाते हैं। लोहा जब गर्म है तब उसे पीटिए। उस तारीख को ध्यान में जब आप खूबसूरत दिखते हैं, समझे आप? ठीक है। और बुनियादी तौर पर 48 घंटे जरूरी है। और अगर फोन आता है तो आगे बढ़िए। हाय मिस्टर ली, पद्मन बोल रहा हूं। आपको याद है हम शनिवार को मिले थे, आपको एक अवसर दिखाए थे। हाँ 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 हाँ, बहुत मनोरंजक है। ठीक है, मैं आपसे आज या और कल में मिलना चाहता हूं। ओके, आपके हर सवाल पर गौर करेंगे और आगे कैसे बढ़ें वो देखेंगे। ठीक है, हमेशा सकारात्मक शब्दों का प्रयोग कीजिए, ये मत इस्तेमाल कीजिए ओ मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, मुझे भरोसा है। मुझे विश्वास नहीं हुआ। किसी ने वास्तव में कहा कि मैंने सुना, मैं लोगों से कहता हूं सुनिए, हम मिलते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, मेरे पास आपके लिए कुछ ताजा जानकारी है जो मैंने आपको उस दिन नहीं दी थी। ओके, कोई मजबूरी नहीं है, मगर लोग चाय पर मिलते हैं। आप लोग मेरी बात समझ रहे हैं ना? आगे बढ़कर हम सबको ऐतराजों से जूझना है, क्योंकि अगर प्लान के दौरान सवालात हैं तो आगे बढ़ने पर और ज्यादा से ज्यादा सवाल पैदा होंगे। क्यों? क्यों? क्योंकि वो शहर में सबसे बात करेंगे। आप जानते हैं, मैं इस आदमी से मिलता हूं, उसके पास घास जैसी चीज थी जो आपकी सारी समस्याएं रोक सकती है। स्कैन, ओ ओके। वो अपनी सास से बात करते हैं, आंटी से, अंकल से, हर एक से, और उन्हें ज्यादा से ज्यादा नकारात्मक राय मिलती है, तो और गोलियां आकर आपको शूट कर सकती हैं। तैयारी क्यों करते हैं आप समझ रहे हैं ना? और मैं भूल गया, मैं भूल गया आ, प्लान दिखाते वक्त, उसे प्लान दिखाने के बाद हमारा basic building block number five, okay, उनसे हमेशा कह दीजिए प्लीज किसी से बात मत कीजिए इस बिजनेस के बारे में जब तक हम मिलकर आगे ना बढ़ें।
आप समझ रहे हैं ना? राइट, बाहर बहुत से लोग होंगे, बहुत सी राय होंगी। ओके, प्लीज किसी से भी बात ना कीजिए, आपको तो कहना पड़ेगा, वो आपको सुनेंगे, ज्यादा मुमकिन है नहीं, मगर आपने तो कह दिया, अपना फर्ज पूरा कर दिया, तो सारे एतराजों के साथ वापस आते हैं। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। तो दोस्तों, मैं इन एतराजों के गहराइयों के ब्यौरे पर नहीं जाऊंगा, ठीक है? उसके लिए एक अलग सीडी होगी, क्योंकि मैं आपसे कहता हूं, मैं आपसे कहता हूं, वो दस गोलियों से ज्यादा नहीं चला सकते। ये कानूनन है, ये काम करता है। मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास वक्त नहीं है, मुझे पसंद नहीं है, मेरी बीवी नहीं करने देगी, मेरी सास नहीं करने देगी, मेरी बीवी नहीं मानेगी, मैं लोगों से बात नहीं कर सकता, मैं किसी को नहीं जानता, मैं सारी जिंदगी अपने बेड के नीचे रहा हूं। ऑलराइट, मैं बेवकूफ हूं। आखिर में, ठीक है, इन हालातों से निपटना है तो लड़ाकू कभी मत बनिए, क्योंकि अगर वो शख्स आगे बढ़ने के लिए आया है तो इसका मतलब है वो सुनेगा। हमारे लिए वो अच्छा शख्स है। आपके पास सिर्फ दो किस्म के किरदार हैं, जो उसी समय साइन अप कर देते हैं और जो हमेशा कुर्सी से गिर पड़ते हैं और कहते हैं नहीं। आप समझ रहे हैं ना? जो आपके आगे बढ़ने के बुलावे पर आते हैं, आगे बढ़ने के लिए फोन के बाद आते हैं, और जो आगे बढ़ने वाली मीटिंग के लिए आते हैं, जो आगे बढ़ने वाली मीटिंग के लिए आते हैं वो फिफ्टी फिफ्टी की सीमा पर हैं। आप सब मेरे साथ हैं ना? ठीक है, और वो जगह अच्छी है जाने के लिए। ओके, तो वो आगे बढ़ने वाली मीटिंग में आते हैं और वो एक ऐतराज बताते हैं। तीन एफ याद है ना? फील, फेल्ट, फाउंड। मेरे पास वक्त नहीं है। ब्रदर, मैं जानता हूं आप कैसा महसूस कर रहे हैं। जब शुरू किया था तो मैंने ऐसा ही महसूस किया था, मगर क्या आप जानते हैं कि मुझे क्या मालूम हुआ है? अगर आप अपने अपलाइन के साथ बैठें और समय का सदुपयोग करें, उसके लिए हफ्ते में दो तीन दिन चाहिए और इस व्यापार को कारगर तरीके से बढ़ा सकते हैं। ठीक है, मेरे पास पैसा नहीं है। जानते हैं मैं कैसा महसूस कर रहा हूं? जब मैं आया था तो मेरी यही समस्या थी। जानते हैं मैंने वैसा ही महसूस किया। अब वो ना कहिए कि एक रोबोट की तरह। पैसा नहीं है, मैं जानता हूं आप कैसा महसूस कर रहे हैं, मैंने भी ऐसा महसूस किया था। मेरे पास वक्त नहीं है, मैं जानता हूं आप कैसा महसूस कर रहे हैं, मैंने भी ऐसा महसूस किया था। मेरी बीवी इजाजत नहीं देती, जानता हूं, रोबोट मत बनो। आप समझ रहे हैं कि नहीं? उसके अंदर कुछ बातचीत डालिए। ये मैं जानता हूं आप एकदम कैसा महसूस कर रहे हैं। जब मैं अंदर आया तो मुझे धक्का लगा था, मगर मैंने वैसा ही महसूस किया। मगर अपने लीडरशिप के साथ समय बिताने के बाद मुझे बहुत सी महान चीजों का पता चला कि पैसे के बिना भी मैं रिटेल मोड पर जा सकता हूं, अपने नजदीकी लोगों को कुछ प्रोडक्ट उत्पादन फुटकर में बेचूं, वीवी इकट्ठा करूं और उसे अपने ट्रैकिंग सेंटर में रखूं और बनाऊं।
और अपना हाव भाव बनाए रखना। वो शख्स आकर कहता है कि मैंने मालूम कर लिया कि कंपनी घोटाले वाली है। वो आदमी आके मुझे बताया, इस आदमी ने आकर मुझे बताया, उस आदमी ने आकर मुझे बताया, blah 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 blah. मुझे ताजुब नहीं हुआ। मैं जानता था कि आप आकर यही कहेंगे। ठीक? मुझे कहते हुए अफसोस है कि वहाँ बहुत सी चीज़ें उतरा रही हैं, मगर हकीकत अपने लिए खुद बोलती है। ठीक है? हमारी एक बिलियन डॉलर की कंपनी है, दो मिलियन ग्राहक हैं। मैंने प्रेजेंटेशन के दौरान आपको सारे पेपर क्लिपिंग्स दिखाएँ। ठीक है? मैं क्या कह सकता हूँ? ठीक है? लोग माइक्रोसॉफ्ट के बारे में बुरा बोलते हैं, लोग मर्सिडीज के बारे में बुरा बोलते हैं, एप्पल कंप्यूटर्स के लोग बेइज्जती करते हैं। ठीक है? मगर हमारी कंपनी ठोस है, पूरी दुनिया में हमारे ऑफिसेस हैं, blah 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 blah. अगर वो कोई पक्की चुनौती लाता है, जैसे मलेशिया में कानूनी समस्या है, आप सही हैं, मगर अब पूरी तरह साफ़ है, हमें कभी नहीं, और ये हकीकत है कि हम पर सफलता पूर्वक कोर्ट में किसी चीज़ पर आरोप तक नहीं लगा। आठ सालों में, आठ सालों में बहुत से आरोप, बहुत से राजनीतिक मुद्दे, आप जानते हैं, दूसरी कंपनियों की जलन, वो हम पर हमला करते हैं, मगर इस ग्रह पर किसी भी कंपनी ने हमारे खिलाफ एक भी केस नहीं जीता, कभी नहीं। ये बहुत तारीफ़ के योग्य है। ये पूरे वर्ल्ड की मैं बात कर रहा हूँ, कभी नहीं। माइक्रोसॉफ्ट पर अभियोग लगा, मुकदमा दायर हुआ और वो केस हारे। हम कभी भी कोई केस नहीं हारे। मुझे इस पर गर्व है। आप समझ रहे हैं ना? मगर जिस मिनट उन्होंने कंपनी की बेइज्जती करना बंद किया, आप समझ रहे हैं ना, ओह ये बेहुदा कंपनी है, आपको छोड़ देनी चाहिए, वगैरह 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 है। मैं आपके मत की सराहना करता हूँ, मगर क्या मैं आपके साथ ईमानदार हो सकता हूँ? मुझे परवाह नहीं कि आप सोचेंगे वो हाँ या ना। जो मैं कर रहा हूँ वो पूरा समय तक है। मुझे इस कंपनी में विश्वास है। हमने पूरी दुनिया में कितनी जिंदगियों को बदलाव ला दिया है। आपको गर्व के साथ चलना चाहिए। आप सहमत मत होइए, शायद आप सही हैं, वो ये अच्छी कंपनी नहीं है। आप समझ रहे हैं ना? और जैसा मैंने कहा था, ऐतराज एक व्यक्ति के भेष बदलने का तरीका है, नहीं कहना। वो नहीं कहने की हिम्मत करता है तो समझो खंडन कर दिया। आप समझ रहे हैं ना? और आप जवाब देते जाते हैं, जवाब देते जाते हैं और वो नहीं गढ़ लेता है। वो सचमुच कहना चाहता है, वो है नहीं, आप लोग पहले से अंदाज़ा लगा सकते हैं। उनको जोश देने का स्तर आप जानते हैं। उस शख्स को दिलचस्पी नहीं है तो क्या हुआ? कुछ को होगी, कुछ को नहीं, तो क्या हुआ? कोई इंतज़ार कर रहा है। इस तरह को सब जान लो।
कुछ को होगी, कुछ को नहीं, तो क्या हुआ? कोई इंतजार कर रहा है। आप समझ रहे हैं ना क्यों कोई इंतजार कर रहा है? क्योंकि आपके पास 150 नामों की लिस्ट है और आप हर महीने 15 जोड़ रहे हैं। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? तो आगे बढ़ने के लिए मानसिक रोगी हो जाइए। ये बुनियादी तरीका है। प्लान दिखाइए, आगे बढ़िए, प्लान दिखाइए, आगे बढ़िए, प्लान दिखाइए, आगे बढ़िए, प्लान दिखाइए, आगे बढ़िए। हाँ या ना? जो भी ना कहता है उनके नामों के कागजों को जलाइए नहीं। किसी किसी धर्म के लोगों को समारोह में, आप समझ रहे हैं ना, सबको के आई वी पर रख दीजिए। के आई वी का मतलब दिखाई देने वाली जगह। कल आठवां वार्षिकोत्सव, जबरदस्त, बेहिसाबी, असाधारण, अनोखा, महान, असाधारण, महान, महान, बेहिसाबी समारोह, मलेशिया। सारे के आई वी को बुलाइए। हाय, आपको याद है कुछ महीनों पहले हम आपसे मिले थे एक प्लान के बारे में। सुनिए, हम बड़ा समारोह कर रहे हैं, मैं आपको इनवाइट करना चाहता था, बहुत मजा आएगा। सबको बुलाइए और वो आ जाएंगे। एक हजार लोग। आप समझ रहे हैं ना, गुब्बारे, बहुत सारी चीजें, वो अपना इरादा बदल देंगे। ये हमारा एक भी कौन है। और प्रदर्शनी की दुकानें हैं, उन्हें प्रदर्शनी की दुकानों पर इनवाइट कीजिए। आप समझ रहे हैं ना कि आई भी उन्हें कभी नहीं फेंकेंगे अगर वो नहीं कहते हैं। मगर आखिर में मुझे यकीन है कि सिर्फ बेवकूफ ही इस व्यापार के लिए नहीं कहेगा। मैं एक पक्का विश्वासी हूं कि कोई भी व्यक्ति जिसमें जरा सी भी बुद्धि है, अगर किसी में पतंग जितनी बुद्धि है, चाहे वो जिंदा चीज ही ना क्यों हो, अगर किसी में बुद्धि है, जरा सी भी बुद्धि, मगर एक सपना है, आप समझ रहे हैं ना, वो इस व्यापार के लिए हां कह देगा। जो व्यक्ति इस व्यापार के लिए ना कहता है वो अपना सपना खो चुका है। जिसके दिल में डर है किसी चीज की कोशिश करने के लिए, ना कहते समय वो एक ही चीज दर्शाते हैं, डर। तो कभी कभी जब कोई शख्स ना कहता है तो मैं खड़ा होकर उसे गले लगा लेता हूं। मैं कहता हूं, मुझे तुम्हारे लिए अफसोस है भाई, क्योंकि तुम सारी जिंदगी मुफलिस रहोगे और आप कभी भी अपना इरादा बदले तो मुझे फोन करिएगा, ठीक है? अपना ख्याल रखिएगा। जब कोई ना कहता है तो मैं बहुत भावुक हो जाता हूं। मैं जानता हूं वो अपनी दैनिक जीवन पर वापस चला जाएगा, आप जानते हैं ना। जब उसके पास मौका था हम में शामिल होने का और अपने जीवन की दिशा बदलने का, तो अपने डर को छोड़िए, आगे बढ़िए, आगे बढ़ाइए। 48 घंटे, आप मेरी बात सुन रहे हैं ना? फोन कीजिए, ऐतराजों से निपटिए, महसूस कीजिए, अपने हाव भाव को बरकरार रखिए, गर्व के साथ चलते जाइए, उन्हें इजाजत मत दीजिए चले जाने की, जीतने की भावना से। आप लोग मेरी बात समझ रहे हैं ना?